हरि ओम। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपीथजम्बोफलचारुवक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम् नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मीरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। संपूर्ण यूट्यूब परिवार को और संपूर्ण देशवासियों को महालक्ष्मी पूजन, धनतेरस, भैया दूज, गोवर्धन पूजा की हार्दिक हार्दिक बधाई साथियों। आप लोगों पर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहे। महालक्ष्मी आप लोगों के घर परिवार पर धन धान्य और सुख संपत्ति से सदा आप लोगों का साथ दे। साथियों, इस साल धनतेरस पर विशेष संयोग मुहूर्त में आप लोग खरीदारी करें। इस बार ऐसा संयोग बन रहा है जो दो दिनों तक आयुर्वेदाचार्य धन्वंतरी जी का आशीर्वाद आप लोगों को मिलेगा। शनिवार 22 अक्टूबर को साय छह बजकर दो मिनट से कार्तिक कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि लग रही है, जो 23 अक्टूबर को साय छह बजकर तीन मिनट तक रहेगी। दस बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक तेईस तारीख को खरीदारी आप लोग करें और पाँच बजकर छप्पन मिनट से रात्रि आठ बजकर बत्तीस मिनट तक प्रदोष बेला में भी आप लोग खरीदारी कर सकते हैं। इस साल धनतेरस पर ग्रहों का योग बहुत शुभ संयोग बना रहा है साथियों। शनि मार्गी होने जा रहे हैं। इस दिन से कई राशियों के जीवन में शुभ बदलाव भी आएँगे। तेईस को सर्वार्थ सिद्ध योग, अमृत सिद्ध योग, ऐन्द्र योग।
इस शुभ योग में महालक्ष्मी पूजा शीघ्र फल देती है और बहुत जल्दी प्रसन्न होती है। खरीदारी विशेष आप लोग करें, जैसे कि क्या-क्या खरीदें, चांदी का सिक्का, लक्ष्मी गणेश की मूर्ति। अब आप लोग कहते हैं कि लक्ष्मी गणेश की मूर्ति तो हमारे पास पहले से है, तो साथियों जो पहले से है उनको शोकेस में रख दें और जो नई लाएं उनका पूजन करें। पीतल का बर्तन, सोने के आभूषण तथा अपनी धर्मपत्नी के लिए साड़ी भी खरीद सकते हैं, जिससे धर्मपत्नी भी प्रसन्न हो और माता लक्ष्मी भी प्रसन्न हो। गाड़ी, वाहन, घर, प्रॉपर्टी आदि भी आप लोग खरीद सकते हैं। यथा यथा शक्ति के अनुसार आप लोग खरीद सकते हैं। आप लक्ष्मी पूजा में विशेषतर इन सारी चीज़ों का अपने घर पर आगमन कर सकते हैं, खरीद सकते हैं, ला सकते हैं। आगे साथियों, लक्ष्मी पूजा का जो समय है वो छः बजकर चौवन मिनट से आठ बजकर तिरपन मिनट तक माता महालक्ष्मी की पूजा आप लोग कर सकते हैं। और लक्ष्मी पूजा में कमल का फूल आप चढ़ाएं, रक्त पुष्प चढ़ाएं, लाल पुष्प चढ़ा सकते हैं और तुलसी का पत्र और सफेद पुष्प माता लक्ष्मी को ना चढ़ाएं। माता महालक्ष्मी की पूजा में और आप क्या कर सकते हैं साथियों, इसमें आप दस-दस रुपए की एक हजार की गड्डी आप लोग लक्ष्मी पूजा में रखें। जिसके पास जो है एक हजार की गड्डी ना हो वो ग्यारह रुपए रखे, ग्यारह ना हो तो एक सौ एक रखे, एक सौ एक ना हो तो पाँच सौ एक, यानी मतलब जो है जो जो जिसके पास उपलब्ध हो जाए, यानी एक हजार की गड्डी ना हो तो पाँच सौ एक, पाँच सौ एक ना हो तो एक सौ एक, एक सौ एक ना हो तो इक्यावन रुपये, इक्यावन रुपये भी ना हो तो ग्यारह रुपये, यानी जिसके पास जितना उपलब्ध हो जाए वो नए नोट इसको पूजा में रखें। इसके साथ साथ में जो लोग सक्षम हैं, बिल्ली की जेर, एकाक्षी नारियल और इंद्रजाल और सियार सिंगी, इसका भी आप लोग लक्ष्मी पूजा के दिन यानी 24 तारीख को आप इसको सिद्ध कर सकते हैं और सिद्ध करके दूसरे दिन अपनी तिजोरी में जहां पर आप पैसा रखते हैं या अलमारी में आप लोग रखें। जो लोग सक्षम नहीं हैं, इस तरीके की खरीदारी नहीं कर सकते हैं इन चीज़ों की, तो उन लोगों के लिए मैं एक सरल उपाय बता देता हूं। पांच कौड़ी, पांच लौंग, पांच इलायची, पांच दाने चावल के, एक हल्दी की गांठ और ग्यारह रुपए के सिक्के। इसको और उसमें एक कपूर रख दें, उसको लाल कपड़े में एक पोटली बना लें और उसमें जो है महालक्ष्मी नमः महालक्ष्मी नमः महालक्ष्मी नमः महालक्ष्मी नमः महालक्ष्मी नमः, पाँच बार ये मंत्र बोलें और उसकी पोटली बना करके अपने पूजा स्थान में रख दें तो आप लोगों को उतना ही लाभ आप लोगों को प्राप्त होगा। दूसरा उपाय क्या है साथियों कि आप लोग जो है गुल्लक खरीदें, जैसे अपने बच्चों के लिए भी खरीदते हैं, अपने लिए भी खरीद सकते हैं, और लक्ष्मी पूजा के दिन से उसमें पैसे डालना शुरू कर दें और दूसरे साल जब महालक्ष्मी पूजन हो तो उस दिन उसको तोड़ें, उस दिन उसको खोलें, तो लक्ष्मी की प्राप्ति भी होगी, यश भी मिलेगा और दीपावली के दिन, धनतेरस के दिन आपके घर धन का, ऐसे धन का जिसका आपको पता ना हो कि कितना है, तो उसमें एक खुशी होती है कि मेरे गुल्लक में इतना पैसा निकला, तो आपके काम भी आएगा और शुभ कार्य में उसको लगाएँ। तो इस तरीके से आप गुल्लक जरूर खरीदें और उसको अपने पूजा स्थान में रखें और उसमें पैसे डालते रहें। अब आ जाते हैं साथियों आगे कि आगे 24 को तो हम महालक्ष्मी पूजा करेंगे और आगे जो हम भैया दूज मनाएँगे द्वितीय तिथि को, वो है 26 अक्टूबर को गोवर्धन पूजा और भैया दूज, ये एक ही दिन करें। ये इसलिए साथियों क्योंकि एक एक दिन कम हो गया है अमावस्या की वजह से। और ये ध्यान रखें साथियों, माताएँ और बहनें, कि भैया दूज में यानी द्वितीय तिथि 27 को बारह बजकर के पैंतालीस मिनट तक ही रहेगी, यानी 27 तारीख को आप बारह बज के पैंतालीस मिनट से पहले पहले भैया दूज करें, यानी 26 को दोपहर के बाद और 27 को बारह बज के पैंतालीस मिनट से पहले आप लोग भैया दूज करें। यानी बहन भी भाई के घर जाती है और भाई भी बहन के घर जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से आप लोग पूजन करें और हँसी खुशी के साथ में महालक्ष्मी पूजन, इन शुभ त्योहारों को माता महालक्ष्मी आप लोगों की मनोकामना पूरी करे, यश वृद्धि, लाभ वृद्धि और मनोकामना वृद्धि। यानी किसी की मनोकामना होती है कि जब दीपावली आएगी तो मैं वाहन खरीदूंगा, गाड़ी खरीदूंगा, यानी कुछ भी, हर किसी व्यक्ति की अपनी एक कामना होती है, तो वो कामना मैं माता महालक्ष्मी से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी लोगों की मनोकामना जरूर पूरी होगी। माता महालक्ष्मी आप लोगों की मनोकामना को यथाशीघ्र पूरी करेगी। साथियों, इस बार महालक्ष्मी पूजा में विशेष संयोग बन रहा है, विशेष योग बन रहा है, जैसे सिद्ध योग है, अमृत योग है, ऐन्द्र योग है। और ऐसे योगों में जब हम किसी चीज़ का पूजन करते हैं और विशेषतर महालक्ष्मी का पूजन, और इनमें जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई, यानी बिल्ली की जेर, दक्षिणावर्ती शंख मिल जाए उसकी पूजा, और इसके साथ साथ में बिल्ली की जेर मिल जाए, तो भाग्यवान को ही ये चीज़ें उपलब्ध हो पाती है। जब हमारे पूर्व जन्म के कुछ पुण्य उदय होते हैं तो इस जन्म में हमें इन इन चीज़ों की प्राप्ति होती है। और ये चीज़ें ऐसी है साथियों कि जिसको सुट हो जाए उसको लाभ जरूर देती है, उसको लखपति, Crorepati, अरबपति बनाती चली जाएगी। इसको आप लोग अपनी कुंडली दिखा करके कि आप लोगों को ये चीज़ सुट होती है या नहीं होती है, वो आपकी जन्मपत्री से, आपकी हस्तरेखा से, आपकी मस्तिष्क रेखा से पता लग जाता है। तो अपने अपने आचार्य से, अपने अपने ब्राह्मणों से आप लोग अपनी कुंडली जरूर दिखाएं, क्योंकि ज्योतिषम नेत्र उच्यते, ज्योतिष आंखें हैं साथियों, जो आपका भूत, वर्तमान और भविष्य बताती है। ज्योतिष में अगर किसी की जानकारी सही है तो आपको उसमें कोई भी चीज़ गलत नहीं लगेगी। सारी चीज़ों में आपके साथ यथा जो जो आपका विप्र आपको बताएगा, आपके साथ वो वो चीज़ें घटित होगी, उस उस चीज़ का आपको लाभ मिलेगा। तो मैं कामना करता हूं साथियों कि आप सभी की मनोकामना पूरी हो। माता महालक्ष्मी आप सभी लोगों की मनोकामना पूरी करे। महालक्ष्मी की कृपा इस बार आनंदाति संवत्सर में आप लोगों को महालक्ष्मी की कृपा जरूर मिले, ये मेरी कामना है। फिर एक बार मैं आप लोगों को बधाई देना चाहूँगा, अग्रणी बधाई। महालक्ष्मी की कृपा आप सभी लोगों पर यथाशक्ति आप लोगों की जो जो कामना है वो पूरी हो, और वो तभी होगी साथियों जब आप लोग श्रद्धा से, भाव से, कहा भी गया है श्रद्धावान लभ्यते फलम, यानी जिसके अंदर श्रद्धा होती है उसको फल जरूर मिलता है। मैं कामना करता हूं साथियों कि आप लोगों की मनोकामना माता महालक्ष्मी पूरी करे। महालक्ष्मी नमस्तुभ्यं नमस्तुभ्यं सुरेश्वरी, महामायै महालक्ष्मी नमस्तुभ्यं नमो नमः। प्रणाम। जय जय श्री राधे, जय जय श्री हरि।